गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Yasu Saini BSc first year की physics क्लास में आपका स्वागत करता हूं। आज की क्लास में हम जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं ना, वो है अवमंदित सरल आवर्त गति, यानी कि डैम्प सिंपल harmonic motion के बारे में। तो प्रीवियस क्लास में हम सिंपल harmonic motion के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, सरल आवर्त गति के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। अब उसके आगे एक वर्ड और लग रहा है, अवमंदित सरल आवर्त गति, और ये क्या होती है इसको अब हम समझेंगे। क्लियर है? तो देखो, मैं ज़्यादा अलग एग्जाम्पल तो नहीं लूँगा, वही एग्जाम्पल लेता हूँ मैं कि ये हमारे पास एक दृढ़ आधार है। क्लियर है? इससे मैंने एक धागे को क्या कर दिया, लटका दिया, लटका दिया, और इसके दूसरे सिरे पर मैंने क्या लगा दिया, एक पिंड लगा दिया, <laughs> गोला सा लगा दिया ना। अब क्या है, ये स्थिर अवस्था में है। क्लियर है? इस पर मैंने क्या लगाया, बल लगाया, फोर्स लगाया, और इसको मैंने यहाँ से यहाँ विस्थापित कर दिया। कितना विस्थापित किया मैंने, एक्स विस्थापन कर दिया, कर दिया था। और जैसे ही हम इसे छोड़ते हैं ना, तो ये वापस विपरीत दिशा में आता है। इस पर कौन सा बल लगता है भैया, प्रत्यानयन बल लगता है, जिसके बारे में हम प्रीवियस क्लासेस में पढ़ चुके हैं। और जो प्रत्यानयन बल होता है ना, वो क्या होता है, F is equal to minus K X होता है। इस बल के कारण ये पिंड यहाँ आता है, फिर इधर जाता है, फिर वापस इधर आता है, और कौन सी गति करता है ये, सरल आवर्त गति करता है। क्लियर है? कौन सी गति करता रहता है ये, सरल आवर्त गति करता रहता है। तो ये बिल्कुल ऐसे ही एक एग्जाम्पल हमने झूले वाला लिया था कि झूले पर हम धक्का मारकर छोड़ देते हैं और झूला ऐसे क्या करता रहता है, हमारे पास गति करता रहता है। और वो गति कौन सी गति होती है, सरल आवर्त गति होती है। क्लियर है ये बात? ये सरल लोलक होता है, इसकी गति भी क्या होती है, सरल आवर्त गति होती है। अब ध्यान रखना, इस पर केवल कौन सा बल लग रहा था, प्रत्यानयन बल लग रहा था। कौन सा बल लग रहा था, प्रत्यानयन बल। और ये इधर उधर इधर उधर गति कर रहा था।
क्लियर है ये बात? बिल्कुल क्लियर है। अब देखो एग्जाम्पल मैं झूले की बात करता हूँ या इसकी बात करता हूँ, एक ही तरीके से गति कर रहे हैं, ये इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, इधर जा रहा है। अब झूले में क्या होता है, आपने धक्का लगाया, वो इधर गया, फिर इधर गया, ये तो हो गई सरल आवर्त गति, इस पर लग रहा है प्रत्यानयन बल। अब वास्तव में जब हम देखते हैं ना, तो ये झूला धीरे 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 रुकता चला जाता है। क्यों चला जाता है? क्योंकि झूले पर एक बल और कार्य करने लग जाता है, जैसे हवा का घर्षण बल। हवा क्या करती है, उस झूले को रोकती है और वो धीरे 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 क्या होता चला जाता है, रुकता चला जाता है। आई बात समझ में? तो कौन सी गति कर रहा था वह? सरल आवर्त गति। सरल आवर्त गति किस बल के कारण होती है? प्रत्यानयन बल के कारण। फिर उस पर कौन सा बल और लगने लग गया? अब घर्षण बल, और झूला क्या हो गया? रुकता चला गया। तो अब झूले की गति ऐसी कौन सी गति कहलाती है? अवमंदित सरल आवर्त गति कहलाती है। आ गई बात साहब? सेम बात इसमें भी है। इसको हमने ऐसे विस्थापित करके छोड़ा तो अब ये लगातार गति कर रहा है, किसके कारण? प्रत्यानयन बल के कारण। तो इसकी गति कौन सी गति है? ये तो है सरल आवर्त गति है। ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या होगा, अगर इस पर हवा का घर्षण बल लगने लग जाए तो पहले ये इतनी दूर तक जा रहा था, फिर उससे कम दूर, फिर उससे कम दूर, फिर उससे कम दूर, उससे तो ये धीरे धीरे जो इसका आयाम घट रहा है ना, कभी इतने ज़्यादा दूर जा रहा था, फिर और कम, फिर और कम, आयाम घट रहा है ना, तो ये जो गति होती है माध्य स्थिति के दोनों ओर ही हो रही है अभी भी, ये जो गति होती है ना वो अवमंदित गति होती है और अवमंदित सरल आवर्त गति होती है। तो अवमंदित सरल आवर्त गति में जो कण है माध्य स्थिति के इधर उधर तो जाता है, लेकिन वो धीरे धीरे रुकता जाता है, उसकी गति क्या होती जाती है, धीमी होती जाती है। तो ये बात ध्यान रखना, ऐसी गति कौन सी गति होती है, अवमंदित सरल आवर्त गति होती है। तो हम इसके बारे में लिख लेते हैं, ध्यान से सुनना। जब कोई पिंड सरल आवर्त गति करता है, जब कोई पिंड सरल आवर्त गति करता है, ये कर रहा है भैया, हमेशा करता ही रहेगा, क्योंकि इस पर कौन सा बल लग रहा है, प्रत्यानयन बल। आ गई बात समझ? करने दो भाई, जैसे हमारा झूला है, लेकिन क्या होगा, तो हवा के घर्षण बल, तो हवा के घर्षण बल या अन्य घर्षण बलों के कारण, अन्य घर्षण बलों के कारण क्या होता चला जाता है? झूला रुकता चला जाता है। कारण उसका आयाम क्या होता जाता है? घटता जाता है, धीरे धीरे ये रुकता चला जाता है। ठीक है, इस गति को हम क्या कहते हैं? अवमंदित सरल आवर्त गति कहते हैं भैया। इससे सरल डेफिनेशन हो ही नहीं सकती। इस अवस्था में पिंड की गति क्या कहलाती है? अवमंदित सरल आवर्त गति कहलाती है। इस अवस्था में पिंड की गति अवमंदित सरल आवर्त गति कहलाती है। तो ये हो गई हमारे पास क्या? अवमंदित सरल आवर्त गति। अब देखो, इस गति में, इस मोशन में दो तरह के बल कार्य करते हैं, के बल कार्य करते हैं। भैया कौन कौन सा हो गया? एक तो होता है हमारे पास प्रत्यानयन बल, रीस्टोरिंग फोर्स, जो कि क्या होता है? F R is equal to minus K X. R क्यों लगाया? रीस्टोरिंग फोर्स बोलते हैं प्रत्यानयन बल। इसको यहाँ से विस्थापित किया, कार्य किया, कार्य करने की क्षमता ऊर्जा, इसमें ऊर्जा संचित हो गई। जैसे ही हम इसे छोड़ते हैं तो वो ऊर्जा गतिज ऊर्जा में बदलेगी। जो बल पीछे की ओर इसे लेकर आ रहा है वो कौन सा बल होता है? प्रत्यानयन बल। और इसके कारण ये सरल आवर्त गति करता रहेगा, हमेशा रुकेगा ही नहीं कभी। लेकिन हवा का जो घर्षण बल होता है ना, वो रोकता चला जाता है इसे। तो दूसरा कौन सा बल लगता है इस पर, जिसे हम बोलते हैं कौन सा बल? अवमंदन बल बोलते हैं। और ये जो अवमंदन बल होता है ना, एफ डी, डैम्प फोर्स, ये मैंने कल बताया था किसके इक्वल होता है, माइनस लैम्बडा we के। और ये फॉर्मूला हम फाइंड आउट कर चुके हैं प्रीवियस क्लासेस में। क्लियर है ये बात? तो झूला जो होता है ना हमारे पास, जो हम देखते हैं झूले की गति, उसमें धक्का देकर छोड़ते हैं, सरल आवर्त गति भी करता है और अवमंदित भी, अवमंदन भी होता है। तो उसकी गति को हम क्या बोलते हैं? अवमंदित सरल आवर्त गति। तो अवमंदित सरल आवर्त गति में पिंड पर कुल बल कितना कार्य करेगा बताओ? F is equal to F R plus F D F is equal to F R की वैल्यू माइनस के एक्स और एफ डी की वैल्यू क्या होती है, माइनस लैम्डा वी होती है। ठीक है, अब इसके बाद आपको क्या करना है, एफ क्या होता है, एफ के बारे में लिखना है। देखो एफ इज इक्वल टू होता है एम ए, ए क्या होता है त्वरण, त्वरण क्या होता है D V upon D T, वेग में समय के साथ परिवर्तन को त्वरण कहते हैं। एफ क्या होता है एम ए, एम यहाँ लिख दिया मैंने। ए क्या होता है वेग में समय के साथ परिवर्तन यानी D V upon D T, और M D upon D T, वेग क्या होता है डी अपॉन डी टी तो मैंने सेम लिख दिया, ये देखो। वेग क्या होता है विस्थापन में समय के साथ परिवर्तन यानी D x upon D T, यानी कि हम इसको क्या लिख सकते हैं M into D square x upon D T square लिख सकते हैं। किसको, बल को। और वेग को क्या लिख सकते हैं, ये वी भी आ रहा है, वेग क्या होता है D x upon D T, विस्थापन में समय के साथ परिवर्तन को <laughs> वेग कहते हैं। क्लियर है, तो ये हम क्या लिख देंगे, वेग लिख देंगे। तो एफ की वैल्यू हम लिखते हैं, एफ क्या होगा M into D square x upon D T square is equal to minus K into x minus lambda, और v की वैल्यू क्या पुट कर देते हैं D x upon D T कर देते हैं। यहाँ से मैं m से इसमें डिवाइड कर देता हूँ तो ये बनेगा D square x upon D T square is equal to M से डिवाइड किया minus K upon M into x minus lambda upon M into क्या D x upon D T. बन रहा है या नहीं बन रहा समीकरण? बिल्कुल बन रहा है। इसको पहले ये दो बार अवकलन है, दो बार डिफरेंशियल है, इसको लिखता हूँ मैं D square x upon D T square, फिर एक वाले को लिखता हूँ plus lambda upon M into D x upon D T, फिर इसको लिखता हूँ plus K upon M into x, सारे इक्वल से पहले आ गया तो इक्वल के बाद क्या आएगा हमारे पास, ज़ीरो आएगा। आएगा या नहीं आएगा इक्वल के बाद? ज़ीरो आएगा। अब देखो इसमें हम कुछ प्रतिस्थापन कर लेते हैं। ये जो लैम्बडा अवमंदन होता है इसमें द्रव्यमान का भाग दे रखा है, मास का भाग दे रखा है, ये भी अवमंदन को रिप्रेजेंट करता है। तो जब हम प्रैक्टिकली देखते हैं ना तो लैम्बडा अपॉन एम को हम इक्वल मान लेते हैं टू are.
क्यों माना ये? क्योंकि देखो होता क्या है कि जो चीज़ हम प्रैक्टिकली करते हैं ना, जैसे कोई कण को हम गति करा रहे हैं, जैसे झूला को करा रहे हैं, झूला चल रहा है चल रहा है, है ना, अब धीरे धीरे उस पर अवमंदन बल कार्य करेगा, रुक रहा है रुक रहा है, रुक जाता है। तो उस स्थिति को हम ऐसे मैथमेटिकली व्यक्त कर रहे हैं, इसलिए हमने मैथमेटिकल व्यक्त करने के लिए लैम्बडा अपॉन एम को टू are मान लिया। ये जो आर होता है ना, वो किसको रिप्रेजेंट करता है? अवमंदन नियतांक को, अवमंदन नियतांक को रिप्रेजेंट करता है। अवमंदन नियतांक को क्या करता है? रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, ठीक है सर। के अपॉन एम, ये तो हमने पढ़ा था। के अपॉन एम जो है ना, उसको हम किसके इक्वल मानते हैं? ओमेगा जीरो स्क्वायर के। तो के अपॉन एम को किसके इक्वल मान लिया? ओमेगा जीरो स्क्वायर के। तो ये बनेगा हमारे पास d square x upon d t square plus lambda upon m को किसके इक्वल मान लेते हैं? टू are के इक्वल मान लेते हैं। और फिर आ रहा है d x upon d t, d x upon d t, ठीक है। फिर आ रहा है हमारे पास के अपॉन एम, के अपॉन एम को हम ओमेगा ज़ीरो स्क्वायर लिखते हैं। और फिर आ रहा है हमारे पास x is equal to zero. तो d square x upon d t square plus two r d x upon d t plus omega zero square x is equal to zero. ये हमारे पास एक इक्वेशन बन रही है। इस इक्वेशन को हम डिनोट करते हैं इक्वेशन फर्स्ट से। और देखो ये जो इक्वेशन है इसमें ये x का दो बार अवकलन है, फिर एक बार है अवकलन है, तो ये अवकल समीकरण होती है जैसे हम मैथमेटिक मैथमेटिक्स में पढ़ते हैं ना। तो ये क्या है? एक अवकल समीकरण है। और ये अवकल समीकरण किसकी है? उस पिंड की है जो हमारे पास कौन सी गति कर रहा है? अवमंदित सरल आवर्त गति करता है। तो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, सीधी सी बात है, हम वो कराएंगे जो एग्जाम में आएगा, ठीक है, जो सिलेबस में है। तो देखो क्या पूछा जाता है कि कोई पिंड अवमंदित सरलावर्त गति करता है, उसका अवकल समीकरण ज्ञात कीजिए। तो बस ये डेरिवेशन बनाना है और ये उसका क्या है? अवकल समीकरण है। ठीक है, तो लिख सकते हैं हम इस समीकरण को, इस समीकरण को अवमंदित इस समीकरण को अवमंदित सरल आवर्त गति का, सरल आवर्त गति का क्या कहते हैं? अवकल समीकरण कहते हैं। ठीक है, इस समीकरण को अवमंदित सरल आवर्त गति का क्या कहते हैं हम? अवकल समीकरण कहते हैं। बन गया अवकल समीकरण। ठीक है, अब देखो हम इसका क्या निकालते हैं, सॉल्यूशन निकालते हैं। यानी कि कोई भी, जैसे मैथ में भी हमने अवकल समीकरण पढ़े हैं ना, तो उसके क्या होते हैं, हल होते हैं, सॉल्यूशन होते हैं। किसी भी अवकल समीकरण का कोई ना कोई क्या होता है, हल होता है, तो इसका भी हल होगा। ठीक है, तो ये जो अवकल समीकरण है इसका हल किस किस में मान सकते हैं, साइन में, कॉस में, ई की घात में, है ना। तो यहाँ हम कैसे मानते हैं, देखो इस समीकरण का, इस समीकरण का स्थायी हल होना, स्थायी हल होना आवश्यक है। यानी कि कोई ना कोई हल होना क्या है, आवश्यक है। इसका जो हल हम मानते हैं ना, इसका हल हम चर घातांकी रूप में मानते हैं, चर घातांकी रूप में मानते हैं। इसका हल हम किसमें मानते हैं, चर घातांकी रूप में मानते हैं। ठीक है, तो मैंने माना इसका जो हल है वो x is equal to e की पावर अल्फा टी है। हम्म, मतलब इसका जो हल निकल के आएगा ना वो ये निकल के आएगा। जब इसको सोल्व करोगे तो x की जो वैल्यू आएगी वो ये मान ली। इसमें अल्फा की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी पड़ेगी इसमें। तो अल्फा की वैल्यू का पता लगाने के लिए मैं क्या करता हूँ, इसका एक बार अवकलन करता हूँ, D x upon D T. हल मान लो पहले, फिर आप कह रहे हो ये हल मान लिया, फिर इसमें अल्फा क्या है, टी तो समय है, ये, ये घात है, अल्फा क्या होगा अगर ये समीकरण का लिए है। तो अल्फा की वैल्यू निकालने के लिए हम इसका अवकलन करते हैं। इसका अवकलन क्या आएगा, e की पावर अल्फा टी का अवकलन e की पावर अल्फा टी, और फिर अल्फा टी का करोगे तो अल्फा आगे आ जाएगा।
फिर इसका एक बार और हम क्या कर दें, अवकलन कर दें, d square x upon d t square. हाँ, फिर अल्फ़ा तो कांस्टेंट है, अल्फ़ा रहेगा, ई की पावर अल्फ़ा टी का ई की पावर अल्फ़ा टी ही होगा, और अल्फ़ा का करोगे अल्फ़ा टी का तो एक अल्फ़ा कहाँ आ जाएगा आगे। अब हमारे पास x की वैल्यू आ गई, d x upon d t की वैल्यू आ गई, d square x upon d t square की वैल्यू आ गई। इन तीनों वैल्यू को हम किस में रख देते हैं, इक्वेशन फर्स्ट में। समीकरण किससे, फर्स्ट से। तो d square x upon d t square की वैल्यू ये है, अल्फ़ा स्क्वायर इंटू ई की पावर अल्फ़ा टी। फिर हमारे पास आ रहा है plus two r, two r d x upon d t की वैल्यू अल्फ़ा इंटू ई की पावर अल्फ़ा टी आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, प्लस ओमेगा ज़ीरो आ रहा है, ओमेगा ज़ीरो स्क्वायर, और x की वैल्यू क्या होती है, ई की power alpha t is equal to zero. आ गया, बिल्कुल आ गया सर, आएगा क्यों नहीं यार, इसी में तो रखा है। सब में देखो क्या कॉमन है, ई की पावर अल्फ़ा टी, ई की पावर अल्फ़ा टी, ई की पावर अल्फ़ा टी। तो पूरी इक्वेशन में ई की पावर अल्फ़ा टी से हम डिवाइड कर देंगे तो क्या बनेगा, अल्फ़ा स्क्वायर बनेगा यहाँ तो, प्लस यहाँ बन रहा है टू are और क्या अल्फ़ा प्लस, और यहाँ बचेगा क्या omega zero square is equal to क्या ज़ीरो। अब इस इक्वेशन को ध्यान से देखना आप, इस इक्वेशन को ध्यान से देखना है। हाँ भाई सर ध्यान से ही देख रहे हैं। <laughs> तो देखो द्विघात समीकरण आपने पढ़ी है, ये होती है ना x square plus two x plus one, ये एक्स स्क्वायर होता है, ये एक्स होता है और ये कांस्टेंट होता है, और ये किसके इक्वल आता है, ज़ीरो के। ये भी तो ऐसी बन रही है, एक्स की जगह यहाँ पर क्या है, अल्फा है, यहाँ पर क्या है, अल्फा है, कांस्टेंट क्या है, ओमेगा ज़ीरो है। अब आप क्या बना लो, ये द्विघात समीकरण का हल निकाल लो, इसको कैसे सोल्व करते हैं वैसे सोल्व कर लो बस, ठीक हो। कैसे, यह है द्विघात समीकरण है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, है तो है भाई, हम क्या करें, बनी है हमारी। इसका हल कैसे निकलेगा, इसका हल श्रीधराचार्य सूत्र से निकलेगा भैया, तभी आप निकाल सकते हो। तो इसका हल निकलेगा तो किसकी वैल्यू आएगी, अल्फा की वैल्यू आएगी, हाँ हाँ आएगी ना। फिर इसके बाद अल्फा इज इक्वल टू क्या होता है, पहले आता है माइनस, अब देखो ए क्या होता है, ए होता है इसका गुणज, इसका गुणज कितना है, एक है। बी क्या होता है, अल्फा का गुणज कितना है, टू आर है। और सी क्या होता है इसमें, ये ये समीकरण होती है A x square plus B x plus C is equal to zero. तो अल्फा की वैल्यू निकलेगी, यहाँ एक्स की निकलती थी, alpha is equal to minus B, B क्या है, टू आर है, टू आर, अल्फा का गुणांक टू आर, अल्फा स्क्वायर का गुणांक एक जो ए होता है, minus B plus minus root B square, ये टू आर है, इसका स्क्वायर करो four R square B square minus four, A कितना है, वन है, यानी कि क्या लिखेंगे हम, वन लिखेंगे, और सी क्या है, ओमेगा ज़ीरो स्क्वायर है, आ गया ना। और इसमें हम डिवाइड करेंगे कितने का, टू का, तो टू का हमने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। तो अल्फा की जो वैल्यू आई ना, वो क्या आएगी, देखो इस टू से यहाँ टू डिवाइड करो कैंसिल, तो ये बनेगा माइनस are, ठीक है, क्या बनेगा, माइनस are बनेगा। फिर आएगा हमारे पास प्लस माइनस, और फिर आ रहा है हमारे पास क्या, रूट, फिर आ रहा है हमारे पास क्या, रूट, और देखो ये दो अंदर गया, चार बना, चार से चार कैंसिल, ये बना आर स्क्वायर माइनस, ये इसमें भी चार, ये दो अंदर गया चार, रूट में जा रहा है भैया, चार से चार कैंसिल, क्या बन रहा है, ओमेगा ज़ीरो स्क्वायर। ये किसकी वैल्यू बन गई, अल्फा की वैल्यू बन गई। सर ये तो बहुत आसान है, अरे बहुत आसान तो लगेगा ना। अब क्या करें सर, अब देखो ये तो हमने अल्फा की वैल्यू निकाली, ये किसका मान था हमारे पास, एक्स का था। अब अल्फा की वैल्यू भी हमें कितनी मिल गई भैया, दो मिल गई, एक तो प्लस वाली और एक माइनस वाली। अल्फा की वैल्यू भी कितनी मिल रही है हमें, दो, एक तो प्लस वाली और एक माइनस वाली। ऐसी कंडीशन में हम क्या करते हैं, जो x है ना, x, इसमें एक बार तो अल्फा का मान प्लस लिखेंगे और एक बार अल्फा का मान माइनस। तो देखो इसको लिखने का, क्योंकि दो वैल्यू है ना, तो इसको हम सीधा नहीं लिख सकते, इसके लिए हम यहाँ पर एक कांस्टेंट का यूज में लेते हैं ए, कुछ भी हो सकता है इसका मान, वो पता नहीं, ये बोलते हैं स्वैच्छिक चर, पता नहीं भाई अपनी इच्छा से लगा दिया। और ई, ई पहले अल्फा की वैल्यू लिख लो प्लस वाली, तो कितनी आएगी, माइनस आ रहा है, आर आ रहा है, प्लस आ रहा है, रूट आ रहा है, आर स्क्वायर आ रहा है, माइनस ओमेगा ज़ीरो स्क्वायर आ रहा है, ब्रैकेट क्या हो गया, बंद हो गया, यहाँ पर क्या है, टी है।
अब दूसरा मान लिखोगे तो प्लस लगाओगे, फिर क्या आएगा, बी, ए और बी क्या है, स्वैच्छिक नियतांक है भैया, कि हम जब इसको हल करते हैं ना तो ये कुछ ना कुछ यहाँ पर चाहे वन ही वैल्यू आए इसका मान आता है। फिर बी लगा दिया मैंने, लगा दिया। फिर अल्फ़ा की वैल्यू कितनी रखो, ई की पावर अल्फ़ा की वैल्यू मैं रख देता हूँ माइनस वाली, क्या होगा, माइनस आर प्लस हटा दो, अब माइनस वाला लो, minus root R square minus omega zero square, और फिर ये टी से मल्टीप्लाई है तो टी से मल्टीप्लाई कर लो तो ये किसकी वैल्यू आ गई हमारे पास, x की वैल्यू आ गई। तो ध्यान रखना ये x की वैल्यू निकल चुकी है। कब, जब हमने कौन सी गति के बारे में डिस्कशन किया है, अवमंदित सरल आवर्त गति के बारे में। तो अभी जब हम दो तीन क्लासों में अवमंदित सरल आवर्त गति के बारे में डिस्कस करेंगे ना, तो इस इक्वेशंस का यूज़ में लेने वाले हैं। ओमेगा ज़ीरो क्या है, ये चीज़ और ध्यान रखना, ये ओमेगा ज़ीरो क्या है, ओमेगा ज़ीरो एक आवृत्ति होती है, एक फ्रिक्वेंसी होती है, जब अवमंदन बल कार्य नहीं करता है, ये आराम से लगातार क्या कर रहा है, सरल आवर्त गति कर रहा है। जिस आवृत्ति से गति कर रहा है ना, वो आवृत्ति क्या है, ओमेगा ज़ीरो है। समझ में आया आवृत्ति क्या होती है, एक सेकंड में कितनी बार इसने कर लिया, वो वो हमारे पास क्या कहलाती है, आवृत्ति कहलाती है। कंपनों की संख्या, दोलनों की संख्या, प्रति सेकंड दोलनों की संख्या आवृत्ति कहलाती है। हो गई इतनी बात क्लियर, ठीक है। तो ये किसकी वैल्यू निकल गई हमारे पास, x की वैल्यू निकल गई। तो आज की क्लास के लिए इतना ही, थैंक यू.